दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गर्भावस्था के दौरान स्ट्रेच मार्क्स हटाने के उपाय। बहुत लोग को मोटापा की वजह से भी स्ट्रेच मार्क्स आ जाते हैं, तो इन सब कारणों से छुटकारा पाने के लिए इसमें हम घरेलू उपाय बताएंगे। महिलाओं में स्ट्रेच मार्क्स यानी खिंचाव के निशान होना आम बात है। खास तौर पर गर्भावस्था के बाद अधिकतर महिलाओं को स्ट्रेच मार्क्स पड़ ही जाते हैं। यह शरीर के किसी भी भाग पर हो सकते हैं, जैसे स्तनों और बाजुओं पर, लेकिन सबसे ज़्यादा पेट के निचले हिस्से, कुल्हों और जांघों पर दिखाई देते हैं। गर्भावस्था के बाद पड़ने वाला स्ट्रेच मार्क्स हार्मोन्स बदलाव और अचानक से कम होने के वाले फैट की वजह से हो सकते हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए महिलाएं न जाने कितने तरीके अपनाती हैं, जिनमें से कुछ तो कारगर हो सकते हैं, लेकिन कुछ प्रेगनेंसी के बाद होने वाले स्ट्रेच मार्क्स को कम करने के लिए घरेलू उपाय व्यायाम बताएंगे। तरीके स्ट्रेच मार्क्स आने हटाने में कुछ हद तक मदद कर सकते हैं। तेल से मालिश करें। स्ट्रेच मार्क्स कम करने के लिए तेल मालिश काफ़ी कारगर साबित हो सकता है। जैतून का तेल स्ट्रेच मार्क्स को कम करने में काफ़ी मदद होता है। जैतून के तेल से इस प्रकार की मालिश कर सकते हैं। हथेली पर थोड़ा सा जैतून का तेल लगाकर स्ट्रेच मार्क्स वाले हिस्से पर लगा लें। अब इसे 30 मिनट के लिए लगाकर छोड़ दें ताकि तेल के सभी पोषक तत्व त्वचा में अवशोषित हो जाएं। आधे घंटे के बाद आप नहा लें। तेल से मालिश करें। स्ट्रेच मार्क्स कम करने के लिए तेल मालिश काफ़ी कारगर साबित हो सकता है। जैतून का तेल स्ट्रेच मार्क्स को कम करने में काफ़ी मदद होता है। जैतून के तेल से इस प्रकार की मालिश कर सकते हैं। हथेली पर थोड़ा सा जैतून का तेल लगाकर स्ट्रेच मार्क्स वाले हिस्से पर लगा लें। अब इसे 30 मिनट के लिए लगाकर छोड़ दें ताकि तेल के सभी पोषक तत्व त्वचा में अवशोषित हो जाएं। आधे घंटे के बाद आप नहा लें। एलोवेरा त्वचा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। वही स्ट्रेच मार्क्स कम करने के लिए भी एलोवेरा काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए आपको एलोवेरा के टुकड़ों को 15 मिनट तक स्ट्रेच मार्क्स पर रगड़ें और फिर गुनगुने पानी से धो लें। ऐसा रोज़ाना करने से स्ट्रेच मार्क्स धीरे धीरे कम होने लगेंगे। आप चाहें तो एक चौथाई कप एलोवेरा जेल में पाँच विटामिन ए और पाँच विटामिन ई के कैप्सूल मिलाकर एक मिश्रण बना सकती हैं और रोज़ इसे मालिश कर सकती हैं। मालिश करने के बाद इसे सूखने दें और फिर धो लें। ऐसा आप दिन में दो बार करें। गर्भावस्था के बाद स्ट्रेच मार्क्स से छुटकारा पाने के लिए व्यायाम भी करें। इन स्ट्रेच मार्क्स को कम करने के लिए आप व्यायाम का सहारा ले सकते हैं। इससे त्वचा में नए टिश्यू का निर्माण होता है और स्ट्रेच मार्क्स कम करने लगते हैं। इसके अलावा व्यायाम करने से ढीली त्वचा में कड़ापन आएगा। आप स्ट्रेच मार्क्स वाले भाग के लिए कुछ सेटिंग चेंजिंग वाले व्यायाम करें। नियमित व्यायाम और अच्छे खान पान के मेल स्ट्रेच मार्क्स से राहत दिलाने में मदद करेगा।